हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Realme का 5 और वीवो का U10। ये दोनों मोबाइल्स अभी हाल ही में लॉन्च हुए हैं। इन दोनों मोबाइल्स की कीमत है दस हज़ार रुपये और अभी जो सेल चल रही है फ्लिपकार्ट अमेजन पे, उसके अंदर आपको ये दोनों ही मोबाइल्स नौ हज़ार के अंदर मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं नौ हज़ार में Realme 5 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद आपको मिलता है काफ़ी अच्छी क्वालिटी के अंदर कवर। इस मोबाइल के डिस्प्ले पर आपको स्क्रीन गार्ड भी पहले से ही लगा हुआ मिलता है, तो ये इसके अंदर खूबी है। बाद में देख लेते हैं Realme के बॉक्स के अंदर आपको और क्या-क्या मिलता है। तो इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत अच्छी है, लेकिन कमी यह है इसके अंदर आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती। बाद में रखा हुआ मिलता है आपको ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको नॉर्मल ही मिलती है और ये सिंपल सा दोस्तों दस वाट का चार्जर है। इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये सारा सामान तो आपको मिलता है नौ हज़ार में Realme 5 के साथ। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस मोबाइल के साथ आपको अच्छा ही सामान मिलता है। आखिर में रखा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल कुछ इस तरीके के लुक में। चलिए देखते हैं अगर आप नौ हज़ार रुपये वीवो पे खर्च करते हैं तो इसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल, एक कार्ड में लगा हुआ मिलता है सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है काफ़ी अच्छी क्वालिटी के अंदर कवर। बाकी इस मोबाइल की डिस्प्ले पे भी आपको स्क्रीन गार्ड पहले से ही लगा हुआ मिलता है रियलमी की तरह, तो इसमें यह भी अच्छा है। इसके बाद देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको रखी हुई मिलती है डेटा केबल। इस डेटा केबल की भी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी मिलती है आपको रियलमी की केबल की तरह, और इसके अंदर भी वही कमी है जो रियलमी के अंदर है। ये भी एक टाइप सी केबल नहीं है, तो दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक जैसी ही कमी देखने को मिलती है। अब एक बहुत बड़ा फर्क ये है, रियलमी के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता, लेकिन वीवो के अंदर मिलता है। इसी के साथ सबसे बड़ी बात यह है, इस मोबाइल के अंदर आपको एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है। ये अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर है। तो दोस्तों इस चीज़ के अंदर तो वीवो बहुत अच्छा है रियलमी से। अब देखा जाए तो ये सारा सामान आपको वीवो के साथ मिलता है उसी रेट के अंदर नौ हज़ार में। देखा जाए तो ज़्यादा अच्छा सामान आपको वीवो के साथ ही मिलता है, क्योंकि इसके अंदर आपको एक फास्ट चार्जर मिल जाता है बॉक्स के अंदर। तो इस चीज़ में वीवो ज़्यादा अच्छा है रियलमी से। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। तो देखने में तो डिज़ाइन इन दोनों ही मोबाइल्स के बहुत अच्छे हैं, लेकिन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, क्योंकि गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन आपको इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर नहीं मिलती। डिज़ाइन के अंदर देखने में दोनों अच्छे हैं, लेकिन क्वालिटी इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बैक पैनल की नॉर्मल ही मिलती है। तो डिज़ाइन की क्वालिटी के अंदर तो दोनों में कमी है। बात करें कैमरे के बारे में, तो वीवो में पीछे आपको तीन कैमरे मिलते हैं, तेरह प्लस आठ प्लस दो, और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल के अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। वहीं दूसरी तरफ रियलमी के 5 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, और बाकी के दो कैमरे मिलते हैं आपको दो दो मेगापिक्सल के। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का।
कैमरे की परफॉर्मेंस इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलती है। अगर आपका नॉर्मल यूज़ है कैमरे के अंदर तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। लेकिन अगर आपको सिर्फ कैमरा ही अच्छा चाहिए, आप कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेने की सोच रहे हैं, तो उस लेवल की परफॉर्मेंस मुझे इन दोनों मोबाइल्स के अंदर नहीं लगी। पोर्ट्रेट मोड के अंदर मुझे एज डिटेक्शन थोड़ा सा डाउन लगा इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा पसंद आया ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो वीवो के अंदर आपको डिस्प्ले साइज मिलता है 6.35 इंचेस का और रियलमी के 5 में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचेस की। तो डिस्प्ले साइज में तो आपको हल्का सा और बड़ा मिलता है रियलमी का मोबाइल। डिस्प्ले साइज के अंदर रियलमी और ज़्यादा अच्छा है वीवो से। इसके अलावा बात करें इन दोनों मोबाइल्स के यूजर इंटरफेस के बारे में तो वीवो के अंदर आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिलती हैं। वहीं दूसरी तरफ रियलमी के अंदर आप ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। रियलमी के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर मिलता है। बाकी यूजर इंटरफेस के अंदर आपको रियलमी ही ज़्यादा अच्छा मिलता है वीवो से। इस मोबाइल का यूजर इंटरफेस थोड़ा सा बेटर लगा मुझे वीवो से। इसके अलावा करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। दोनों ही मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको एक जैसी नॉच देखने को मिलती है और एजिस बेजल्स भी दोनों डिस्प्ले के अंदर आपको लगभग बराबर ही मिलते हैं। तो डिस्प्ले साइज में हल्का सा रियलमी अच्छा है, बाकी कलर्स दोनों ही डिस्प्ले के अंदर काफ़ी अच्छे ही आपको मिलते हैं। तो डिस्प्ले में लगभग दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। तो ये खूबी तो आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर मिलती है। नीचे की तरफ आपको दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack बिल्कुल सेम जगह पे दिया गया है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। राइट साइड पर आपको दोनों मोबाइल्स में पावर के बटन्स मिलते हैं। वीवो के अंदर आपको राइट साइड पे ही वॉल्यूम के बटन्स मिलते हैं, वहीं दूसरी तरफ रियलमी के अंदर आपको लेफ्ट साइड पर दिए गए हैं। ऊपर से दोनों मोबाइल्स का लुक बिल्कुल प्लेन है। बाकी इन दोनों ही मोबाइल्स में आपको 9000 में मिलती है तीन जीबी की रैम और बत्तीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज। चलिए चलते हैं सेटिंग्स में, मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी मेमोरी आपको फ्री मिलती है। तो वीवो के अंदर आपको मिलती है साढ़े बीस जी बी के आसपास और रियलमी के अंदर आपको मिलती है बीस जी बी के आसपास। तो पाँच सौ छः सौ एम बी का फ़र्क है। वीवो के अंदर आपको और ज़्यादा मिलती है रियलमी से। इस चीज़ में वीवो ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड पाई। ये खूबी आपको दोनों मोबाइल्स के अंदर मिलती है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स में आपको प्रॉपर बड़ी विंडोज़ देखने को मिलती हैं, तो इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। बात करें बैटरी के बारे में तो Realme 5 के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की और वीवो के अंदर भी आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। बैटरी बैकअप तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं, लेकिन वीवो और भी ज़्यादा अच्छा है रियलमी से, क्योंकि इसके साथ आपको फास्ट चार्जर मिलता है, तो चार्जिंग के अंदर भी आपको कम टाइम देखने को मिलेगा वीवो के अंदर रियलमी के मुकाबले में। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 665 प्रोसेसर। तो अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने हैं, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। दोनों ही मोबाइल्स में आपको काफ़ी अच्छे प्रोसेसर मिलते हैं रेट के हिसाब से। अब एक चीज़ का और बहुत बड़ा फ़र्क है, Realme का मोबाइल आपको थोड़ा सा हैवी मिलता है वीवो के मुकाबले में। इस मोबाइल का वेट थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो इस चीज़ में वीवो का मोबाइल ज़्यादा अच्छा है रियलमी से। अब ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। देखिए रेट भी दोनों मोबाइल्स का सेम है, तो ज़्यादातर खूबी आपको इन दोनों मोबाइल्स में बिल्कुल एक जैसी ही देखने को मिलती हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो तीन चीज़ों में तो ये दोनों मोबाइल्स एक जैसे हैं, प्रोसेसर के अंदर, डिज़ाइन के अंदर और कैमरे में। कैमरे की परफॉर्मेंस दोनों में नॉर्मल है, डिज़ाइन आपको दोनों में ऐसा मिलता है, स्क्रैचेस आ जाते हैं तो ये दोनों में कमी है, और इन दोनों मोबाइल्स में आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छे मिलते हैं। अब बात आती है डिस्प्ले पर, तो डिस्प्ले के अंदर भी इतना ज़्यादा खास फर्क नहीं है, ज़रा सा ही बड़ा है रियलमी का मोबाइल, तो डिस्प्ले में भी ये दोनों अच्छे हैं। तो जो खूबी आपको इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर मिलती हैं, अगर हम उनके अलावा बात करें तो वीवो के अंदर आपको एक तो लाइट वेट मोबाइल मिलता है, दूसरा इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिलता है। ये दो खूबियाँ वीवो के अंदर अच्छी हैं और रियलमी के अंदर ये खूबी अच्छी है, आपको इसका यूज़र इंटरफेस अच्छा मिलता है। तो एक खूबी रियलमी के अंदर ज़्यादा अच्छी है वीवो से कि इसका यूज़र इंटरफेस अच्छा है, और दो खूबियाँ वीवो के अंदर अच्छी हैं कि एक तो इसका वेट कम है जो रियलमी का ज़्यादा है, काफ़ी हैवी लगता है Realme 5। दूसरा आपको फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर ही मिलता है, आपको अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो देखा जाए तो दो खूबी आपको वीवो में ज़्यादा अच्छी मिलती है रियलमी से, और रियलमी में एक ही खूबी ज़्यादा अच्छी है। तो हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो वैसे तो ये दोनों ही मोबाइल्स अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, इतनी ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको यूज़र इंटरफेस अच्छा चाहिए तो आप Realme 5 ले लीजिएगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का चार्जिंग टाइम, तो वीवो के साथ फास्ट चार्जर है, इसके अंदर आपको चार्जिंग में कम टाइम देखने को मिलेगा रियलमी के मुकाबले में, तो ये खूबी के लिए आप वीवो ले लीजिएगा। अब आप मुझे बताइएगा आपको Realme 5 पसंद आया अच्छे यूजर इंटरफेस की वजह से या लाइट वेट और फास्ट चार्जर होने की वजह से वीवो का U10? मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Realme 5 ही ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि मेरे लिए मैटर करता है यूजर इंटरफेस। आप मुझे ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। और अगर आप इन दोनों मोबाइल्स में से किसी का भी कंपैरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ, तो वो चीज़ भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस वीडियो को जल्दी आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।